Hello guys, I am Mohit Singh from IIT Roorkee and today we are going to discuss about Maxwell's theory of electromagnetic radiation. Hopefully आप प्रीवियस लेक्चर देख रहे होंगे, सिंक में होंगे, जितने भी लेक्चर मैंने अभी तक डाले हैं सब आपको समझ आ रहे होंगे। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था वेव के बारे में, वेव क्या होती है, बेसिक आइडिया हमने लगाया था और मैंने ये भी बताया था आपको कि क्यों हम पढ़ रहे हैं वेव के बारे में इन केमिस्ट्री, क्योंकि हमें Atomic Structure के आगे वाले टॉपिक समझने के लिए एक वेव का बेसिक आइडिया होना चाहिए। ठीक है, तो आज हम देखेंगे electromagnetic radiation के बारे में और मैक्सवेल ने अपनी क्या कहानी बनाई थी electromagnetic radiation के बारे में। ठीक है, तो चलो देखते हैं। तो electromagnetic radiation को समझते हैं सबसे पहले। तो एक हम चार्ज पार्टिकल अज्यूम करते हैं, एक कोई चार्ज पार्टिकल है जिस पर चार्ज है क्यू। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, charge particle carrying a charge Q. ठीक है, इसके पास क्यू चार्ज है। अब हमने इसको एक्सेलरेट करा दिया, कितनी एक्सेलरेशन से, ए मान लेते हैं। ठीक है, ए क्या है, बेसिकली एक वेरिएबल है, ए की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, 2 metre per second, 3 metre per second और it can be any metre per second. Okay, तो हमने क्या देखा, ये जो चार्ज है जब हमने इसको एक्सेलरेट कराया तो ये एनर्जी इमिट करने लगा, एनर्जी इमिट करने लगा। ठीक है, और इस एनर्जी को क्या बोला गया, electromagnetic radiation. इसको electromagnetic radiation बोला गया। क्यों बोला गया ऐसा? क्योंकि ये जो रेडिएशन थी उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड भी थी और मैग्नेटिक फील्ड भी थी, इसलिए इसको बोला गया electromagnetic radiation. अच्छा, इतनी बात क्लियर, इसमें कोई डाउट थी? अभी तक हमने ये देखा है एक चार्ज पार्टिकल है, एक्सेलरेशन से जा रहा है कहीं पे भी तो एनर्जी इमिट करने लगा। ठीक है, जैसे ही हमने इसको एक्सेलरेट कराया एनर्जी इमिट करने लगा और उस एनर्जी को क्या बोला गया, electromagnetic radiation, because electric field भी है मैग्नेटिक फील्ड भी है उस एनर्जी में। इतनी बात क्लियर। ये हमने कहाँ पे देखा था? ये हमने रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल में भी देखा था। कहाँ देखा था? रदरफोर्ड्स एटॉमिक मॉडल में भी देखा था, जब हम देख रहे थे drawbacks of Rutherford's atomic model. तो क्या मेजर जो हमारा ड्रॉबैक था वो ये था कि न्यूक्लियस है, ये रदरफोर्ड का एटॉमिक मॉडल था, उसके अराउंड सर्कुलर ऑर्बिट में योर इलेक्ट्रॉन इज रिवॉल्विंग, तो इस इलेक्ट्रॉन पे ऑब्वियसली फोर्स लग रही होगी अंदर की तरफ, जो कि होगी electrostatic force of attraction, electrostatic force of attraction. और since this electron is in circular motion तो इसके पास एक्सेलरेशन भी होगी। तो चार्ज पार्टिकल तो है ही इलेक्ट्रॉन और एक्सेलरेट भी कर रहा है तो ये भी एनर्जी इमिट करना चाहिए। और एनर्जी इमिट करना चाहिए तो जो इसकी रेडियस है ऑर्बिट की, वो धीरे धीरे कम होती जानी चाहिए क्योंकि इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कम हो रही है। और eventually it should follow a spiral path and it should collapse into the nucleus. Electron को कोलैप्स हो जाना चाहिए न्यूक्लियस में और एटम का एग्जिस्टेंस ही नहीं होना चाहिए, which is definitely not true. ऐसा तो नहीं होता, हमें पता है एटम एग्जिस्ट करता है। तो ये था major drawback of Rutherford atomic model. खैर ये तो रही बात रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल की, आते हैं हम वापस अपनी थ्योरी पे। तो भाई मैक्सवेल ने क्या ऐसा काम किया, उन्होंने बोला ये जो ईएमआर है, electromagnetic radiation, बेसिकली एक वेव है। उन्होंने क्या बोला, it is just a wave जो कि बोथ इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों कैरी करती है, इसमें कोई डाउट आपको होना नहीं चाहिए। अच्छा, तो ये वेव दिखती कैसी है? Let's see how does this wave looks like. तो ऐसी दिखती है ये वेव, देखो अब इसको हम समझते हैं। देखो ये है वाई एक्सिस, इसमें तो कोई डाउट नहीं होगा। ये है जेड एक्सिस, ये है एक्स एक्सिस। पहले मैं कलर चेंज कर लेता हूँ पेन का क्योंकि ये दिखेगा नहीं शायद आपको, ठीक है। तो ये देखो, ये जेड एक्सिस में हमारी वेव का प्रोपोगेशन हो रहा है। जेड एक्सिस में क्या हो रहा है? वेव प्रोपोगेशन। और वाई एक्सिस के अलोंग आप देखो क्या है हमारे पास, वाई एक्सिस के अलोंग है हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड। देखो ये दिख रही है इलेक्ट्रिक फील्ड का वेव, देखो, ठीक है। और इसके परपेंडिकुलर एक्स एक्सिस है, ये देखो, ये दिख रही है एक्स एक्सिस, और एक्स एक्सिस के अलोंग हमारे पास है मैग्नेटिक फील्ड का कंपोनेंट। तो ये देखो इलेक्ट्रिक फील्ड का कंपोनेंट और मैग्नेटिक फील्ड का कंपोनेंट एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। ये समझ आया, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। और क्या खासियत है इसकी, ये देखते हैं। बेसिकली ये जो है इलेक्ट्रिक फील्ड का कंपोनेंट और मैग्नेटिक फील्ड का कंपोनेंट दोनों सेम फेज में है। सेम फेज में मतलब ये जैसे ही ऊपर जा रहा है ये राइट में जा रहा है, ये जैसे ही नीचे जा रहा है ये लेफ्ट में जा रहा है, या फिर इसका रिवर्स भी कर सकते हो। मतलब दोनों के दोनों सेम फेज में है, इसको कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये समझ आ गया बेसिकली। अच्छा अब और सुनो, ये जो एनर्जी, वेव एनर्जी कैरी करेगी ऑब्वियसली, तो ये जो एनर्जी है ना, इसकी डायरेक्शन मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों के परपेंडिकुलर है। ये समझ आया? देखो एनर्जी कहां प्रोपोगेट कर रही है? जेड एक्सिस में। इलेक्ट्रिक फील्ड कहां है? वाई एक्सिस में। मैग्नेटिक फील्ड कहां है? एक्स एक्सिस में। तो दोनों के परपेंडिकुलर नहीं हुआ क्या वेव प्रोपोगेशन? और वेव प्रोपोगेशन जहां होगा वहीं होगा एनर्जी का प्रोपोगेशन, तो इसमें कोई डाउट होना नहीं चाहिए। अच्छा और बात हम लिखते हैं, और क्या लिख सकते हैं हम इसमें कि जो मैग्नेटिक फील्ड की वेवलेंथ होगी वही इलेक्ट्रिक फील्ड की वेवलेंथ होगी, और जो उसका टाइम पीरियड होगा वही मैग्नेटिक फील्ड का टाइम पीरियड होगा।
जो इलेक्ट्रिक फील्ड का फ्रीक्वेंसी होगी वही मैग्नेटिक फील्ड की फ्रीक्वेंसी होगी। इतना तो आप समझ सकते हो। मतलब सारी वेव की जो कैरेक्टरिस्टिक होती है वो दोनों कंपोनेंट के लिए सेम होगा। लैम्डा हो, एम्पलीट्यूड हो, टाइम पीरियड हो, फ्रीक्वेंसी हो या फिर वेव नंबर भी हो, ये सेम होगा for both electric field and magnetic field. ठीक है, तो इसमें कोई डाउट आपको होना चाहिए नहीं होना चाहिए। ठीक है, और ये वेव जो है किस स्पीड से ट्रेवल करती है, तो ये ट्रेवल करती है स्पीड ऑफ लाइट से, स्पीड ऑफ लाइट से। इसको भी याद रखो, जिसे हम सी से रिप्रेजेंट करते हैं और उसकी वैल्यू होती है approximately three into ten to the power eight metre per second. ठीक है, इतनी बात हमें समझ आ गई। चलो अब ये जो सारी बात हमने करी इसको नोट डाउन करते हैं जिससे आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए। एक और बात, ये जो electromagnetic radiation है इसे कोई भी मीडियम की जरूरत नहीं होती, कोई भी मीडियम की जरूरत नहीं होती to travel. It can even travel in vacuum, ये वैक्यूम में भी ट्रेवल कर सकती है। तो इस बात को अच्छे से नोट डाउन कर लो। ठीक है, अब हम लिखते हैं पॉइंट्स को। चलो now we will you know write the points in a proper mannered way. पहला point, it suggest wave nature, wave nature of EMI. ये मैक्सवेल थ्योरी की बात हो गई, ठीक है, सही है। सेकंड पॉइंट हम लिखेंगे, when a charge particle, when a charged particle, when a charge particle moves under acceleration, moves under acceleration, alternating, alternating electric, electric and magnetic field are produced, electric and magnetic field are produced. इसमें कोई डाउट नहीं, हम देख चुके हैं, आर प्रोड्यूस्ड। ठीक है, अगर कोई डाउट आता भी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। I will make sure that I will reply to your comment. Okay, these fields are in phase, are in phase and oscillating, oscillating, oscillating mutually perpendicular to each other. ठीक है, oscillating mutually perpendicular to each other, इतना हम समझ गए। फोर्थ पॉइंट हम लिखेंगे जो मैं समझा चुका हूं, direction of energy of propagation के बारे में। The direction of energy propagation is perpendicular perpendicular to both the fields. ठीक है, ये भी हम लिख लेंगे, इसमें भी हमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। फिफ्थ पॉइंट पर चलते हैं हम। All EMR waves travel with speed of light, speed of light, जिसकी वैल्यू मैंने बताई थी three into ten to the power eight metre per second. इसे रिप्रेजेंट किससे करते हैं? सी से रिप्रेजेंट करते हैं। अच्छा ठीक है, तो हमने एक फॉर्मूला भी देखा था पिछले लेक्चर में इंट्रोडक्शन टू वेव में, जो कि स्पीड और वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी को रिलेट करता था एक वेव के लिए। हमने क्या देखा था? C equals to mu lambda. तो यहाँ पे आप स्पीड ऑफ लाइट रख सकते हो सी की जगह, और म्यू तो आपको पता ही क्या होता है, फ्रीक्वेंसी होता है, और वेवलेंथ तो आपको पता ही है, लैम्डा से हम रिप्रेजेंट करते हैं इसे। और अगर आप ईएमआर के लिए फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ में रिलेशन निकालना चाहते हो तो आप इजीली निकाल सकते हो, क्योंकि हमें पता है कि all EMR travels at a speed of light. ठीक है, इतनी बात क्लियर है, इसमें कोई डाउट होना नहीं चाहिए। ठीक है, अब हम लास्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं, जो कि हमारा सिक्स्थ पॉइंट, वो क्या बोल रहा है? Basically in EMR, in EMR both electric and magnetic components components have same lambda, amplitude, time period, frequency etcetera, जो भी कैरेक्टरिस्टिक होते हैं एक वेव के। ठीक है, तो इतनी बात हमें समझ आ गई। सेवेंथ पॉइंट लिखते हैं, all EMR don't need a medium to travel, medium to travel. सारी की सारी वैक्यूम में भी ट्रेवल कर सकती हैं, इन्हें कोई भी मीडियम की जरूरत नहीं होती, क्योंकि ये इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड से कॉन्स्टिट्यूट करके बनी गई हैं। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। अच्छा, अब इस थ्योरी का कोई प्रूफ तो होना चाहिए भाई, electromagnetic radiation वेव है ऐसे ही बोल दिया, ऐसे ही थोड़ी मानेंगे हम। अच्छा, तो बेसिकली वेव्स जो रूल फॉलो करती हैं वही ईएमआर को फॉलो करना चाहिए। EMR should follow the waves rule. एक वेव का क्या रूल होता है? बेसिकली इंटरफेरेंस पैटर्न शो करना और डिफ्रैक्शन शो करना। अगर ये टर्म्स आपने नहीं सुनी तो आप सुनोगे ट्वेल्थ क्लास में जब आप वेव ऑप्टिक्स पढ़ोगे। क्या पढ़ोगे? वेव ऑप्टिक्स एक बहुत अच्छा चैप्टर है बेस्ड ऑन लाइट, तो आप जब उसको पढ़ोगे तब समझोगे ना। तो हमने देखा ईएमआर भी ये दोनों टेस्ट देता है, तो इसका मतलब क्या हुआ, ईएमआर वेव की तरह भी बिहेव करता है। बेसिकली मैक्सवेल ने सही बोला था। ओके, इतनी बात क्लियर हुई। चलो अब हम देखते हैं एक नई चीज, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। नई चीज तो नहीं है, हमने पिछले लेक्चर में भी देखा था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation spectrum, इसके बारे में हम देखते हैं। तो मैंने आपको बताया था सबसे पहले कौन सी वेव आती है, रेडियो वेव्स। रेडियो वेव्स में क्या होता है, सबसे ज्यादा इनकी wavelength lambda equals to maximum. उसके बाद आती है माइक्रोवेव्स, उसके बाद माइक्रोवेव्स देखा था या नहीं देखा था। उसके बाद आती है इंफ्रारेड, इंफ्रारेड, ठीक है। उसके बाद विजिबल, विजिबल के बाद अल्ट्रावायलेट, ये क्या है, अल्ट्रा वायलेट, यूवी रेस जो कि हार्मफुल यूवी रेस आपने सुना होगा आती है सन से, ठीक है, यूवी रेज हो गई हमारे पास। उसके बाद आती है हमारी एक्सरे, फिर आती है गामा रे, गामा रे, उसके बाद आती है कॉस्मिक रे, क्या आती है, कॉस्मिक रे। तो देखो मैंने बताया था लेफ्ट टू राइट मूव करोगे, इधर मूव कर रहे हो, लैम्डा डिक्रीजेस क्योंकि रेडियो वेव्स की मैक्सिमम है। इसको आप ऐसे भी याद रखते हो कि रेडियो वेव्स जो है ना सबसे ज़्यादा दूरी ट्रेवल करके आती है तो उनका वेवलेंथ मैक्सिमम होगी ही। तो लेफ्ट टू राइट मूव करोगे lambda will be decreasing, frequency increase करेगी, हमें पता है C equals to mu lambda होता है, तो lambda proportional to one by mu, ठीक है। तो आप देख सकते हो फ्रिक्वेंसी बढ़ाओगे तो लैम्डा कम हो जाएगा, ठीक है। तो लेफ्ट टू राइट क्या होगा, लैम्डा इंक्रीज करेगा तो म्यू इंक्रीज करेगा, सॉरी लैम्डा डिक्रीज करेगा तो म्यू इंक्रीज करेगा, और एनर्जी भी इंक्रीज करेगी। अब ये कैसे आया ये मैं बताऊंगा आपको नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें हम देखेंगे प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी, ठीक है। तो ये है बेसिकली हमारा Maxwell's theory of electromagnetic radiation, okay. इसमें कोई डाउट होना चाहिए। चलो आप कुछ क्वेश्चन देखते हैं जिससे आपके कंसेप्ट और क्लियर हो जाए और कोई डाउट आपको रहे ना, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं हम, और कलर भी चेंज कर लेता हूँ पेन का मैं, जिससे अच्छा यू नो कलरफुल लगे आपको स्लाइड्स। क्वेश्चन वन देखते हैं। Radio FM broadcast on a frequency on a frequency of 5090 kilohertz, frequency की यूनिट तो पता होगी। What is the what is the wavelength wavelength of EMR emitted by the transmitter? जो ट्रांसमीटर है वो किस वेवलेंथ की ईएमआर एमिट कर रहा है? तो हमें पता है relation C equals to mu lambda, और ईएमआर के लिए सी की वैल्यू कितनी होती है, three into ten to the power eight metre per second, ठीक है। तो रखते हैं इसको three into ten to the power eight metre per second, ऐसा यूनिट में है सब। म्यू की वैल्यू कितनी है, फाइव जीरो नाइन जीरो। अब किलो हर्ट्स को हम हर्ट्स में चेंज करेंगे तो into ten to the power three कर देंगे, इंटू लैम्डा हो गया। तो lambda equals to three into ten to the power eight divide by five zero nine zero into ten to the power three. इसको सॉल्व करोगे तो वैल्यू निकल के आएगी, कितनी निकल के आएगी अगर आप सॉल्व करोगे तो वैल्यू निकल के आएगी, आ, ये गया फाइव, तो कितना बचा Three lakh upon five zero nine zero, तो एक जीरो से जीरो गया, कितना बचा थर्टी थाउजेंड। थर्टी थाउजेंड तो फाइव जीरो नाइन लगभग लगभग आएगा आपका आंसर फिफ्टी एट पॉइंट नाइन मीटर, तो ये आ जाएगा आपका आंसर। होपफुली ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे Planck's quantum theory. So yeah this is it from this lecture. I will see you in the next one. Till then take care, bye bye.